आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज की इस सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सब भले चंगे और स्वस्थ हैं और जिस प्रकार हम सबने एक नए महीने में प्रवेश किया है, इस नए महीने के लिए हम परमेश्वर का बहुत धन्यवाद करते हैं कि सच में हमारा परमेश्वर हर एक दिन हर एक पल हम सबको दिखाता है। सो आइए हम सब मिलकर एक गवाही सुनेंगे, उसके बाद हम वचन और प्रार्थना में जाएँगे। आप हमारे साथ में बने रहें।
हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु आपको उत्तम भाग देंगे। प्रभु आपके लिए उत्तम भाग को चुनते हैं क्योंकि आप उसके बेटे बेटियां हैं, क्योंकि वो आपसे प्यार करता है, इसलिए परमेश्वर आपके लिए उत्तम भाग को चुनेंगे और आपको वो उत्तम भाग देंगे। जैसे जब बच्चे मम्मी पापा से कुछ चीजों को मांगते हैं तो मम्मी पापा उन्हें बेस्ट देने की कोशिश करते हैं। वो अपने जीवन में सबसे बेस्ट अपने बच्चों को देना चाहते हैं। यहां तक कि वो खुद उतना बेस्ट नहीं पहनते जितना बेस्ट वो अपने बच्चों को देते हैं। अपने बच्चों के लिए वो अच्छा चुनाव करते हैं, अच्छी चीजों को चुनते हैं, चाहे वो कितनी भी महंगी क्यों ना हो, लेकिन उसे चुनते हैं। क्यों? ताकि उनका बेटा खुश रहे, आनंदित रहे। इसी प्रकार से परमेश्वर भी अपने बच्चों के लिए उत्तम भाग को देता है, उत्तम भाग को चुनता है। बाइबल कहती है कि ऐसा कौन पिता है यदि उसका बेटा उससे मछली मांगे तो उसे सांप दे, रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे। कोई भी नहीं। जब तुम अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता क्यों ना देगा? तुम्हारा स्वर्गीय पिता तुम्हें उससे भी अधिक, उससे भी अच्छा, उससे भी उत्तम क्यों ना देगा? और परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं। बाइबल कहती है कि प्रभु ने अपना इकलौता बेटा ही आपके और मेरे लिए दे दिया, इस संपूर्ण जगत के लिए दे दिया, अपना बेस्ट, अपना सर्व उत्तम वो परमेश्वर ने अपने बेटे बेटियों के लिए दे दिया। इसी प्रकार से प्रभु आपको और मुझे इस दुनिया की भी हर एक उत्तम वस्तुओं को आपको और मुझे देता है। वो हमारे लिए बेस्ट चुनता है, उत्तम भाग चुनता है और तब हमें देता है। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, भजन संहिता 47 और उसका 4 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
वह हमारे लिए उत्तम भाग चुन लेगा, जो उसके प्रिय याकूब के घमंड का कारण है। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि वह हमारे लिए उत्तम भाग चुन लेगा। वो हमारे लिए उत्तम भाग को चुनेगा, उस अच्छे भाग को, उस सर्वश्रेष्ठ भाग को, उस सर्वश्रेष्ठ वस्तु को चुनेगा।
कई बार जीवन में ऐसा होता है जब मनुष्य स्वयं से चुनते हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बाइबल में हम कुछ उदाहरणों को देखते हैं। लूत ने अच्छी भूमि को देखा और उसने उस भूमि को सेलेक्ट कर लिया। योना ने अपने लिए रास्ता सेलेक्ट कर दिया। सिमसोन ने अपने लिए लाइफ पार्टनर सेलेक्ट कर दिया। अपने आप से, अपने पर निर्भर रहकर उन्होंने अपने अपने लिए चुनाव कर लिया। और अच्छी बात है चुनाव करना, गलत बात नहीं है। उन्होंने डिसीजन लिए अपने जीवन में, उन्होंने चुनाव किए अपने जीवन में। उन्होंने सोचा कि जो हम चुन रहे हैं वो बेस्ट है, वो सबसे उत्तम है। लेकिन इन तीनों के जीवन में हम रिजल्ट को देखते हैं तो रिजल्ट उनकी सोच के बिल्कुल विपरीत था। रिजल्ट उनके लिए गलत था, उसका परिणाम उनके लिए सही नहीं था। दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने आप से निर्णय नहीं लेते, बल्कि वो निर्णय लेने से पहले परमेश्वर से पूछते हैं, परमेश्वर की सलाह लेते हैं, या फिर वो परमेश्वर को निर्णय लेने देते हैं। प्रभु आप मेरे जीवन का निर्णय लें, आप मुझे गाइड करें, आप मेरे लिए रास्ता चुनें, आप मुझे सही रास्ते पर ले जाएं। वो परमेश्वर को अपने जीवन में पहला स्थान देते हैं, परमेश्वर को कहते हैं कि आप हमें गाइड करो। जैसे हम लोग अब्राहम के जीवन में देखते हैं, अब्राहम ने स्वयं नहीं चुना, बल्कि परमेश्वर ने उसके लिए कनान देश चुना, बल्कि परमेश्वर ने उसके लिए चुना। और जब उसने परमेश्वर के चुनाव के अनुसार चलना शुरू किया, जब वो परमेश्वर पर निर्भर हो गया और परमेश्वर के चुनाव के अनुसार जब वो चलने लग गया, तब उसने देखा कि जो परमेश्वर ने दिया है वो उत्तम भाग है, वो सर्वश्रेष्ठ है, वो सबसे अच्छा भाग है, और वो भाग उसके लिए आशीष का कारण ठहरा। हम लोग देखते हैं मूसा के जीवन में, मूसा के लिए भी परमेश्वर ने चुना कि तू मिस्र जा और इजरायलियों को छुड़ा। वो काम परमेश्वर ने चुना मूसा के लिए, और जब वो परमेश्वर पर निर्भर रहकर उसने उस काम को किया तो वो प्रतिष्ठित हुआ, सफल हुआ। इसी प्रकार से दोस्तों, आज मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि स्वयं पर नहीं, प्रभु पर निर्भर रहें, उससे चुनाव करने दें, वो आपके लिए उत्तम भाग चुन करके देगा। यहोशू के जीवन में देखते हैं, उसने कभी नहीं सोचा कि मैं मूसा के बाद इजरायलियों की अगुवाई करूंगा, लेकिन परमेश्वर ने उसके लिए उत्तम भाग को चुन लिया। क्यों? क्योंकि वो परमेश्वर के लिए विश्वास योग्य था। यदि आप परमेश्वर के लिए विश्वास योग्य बने रहेंगे, उसके पीछे चलेंगे, तो निश्चय वो अपने बच्चों के लिए कभी भी घटी कमी नहीं करता, वो अपने बच्चों के लिए बेस्ट चुन करके देता है। परमेश्वर ने इनके जीवन में किया, वो आपके जीवन में भी करेंगे। यदि आप परमेश्वर पर निर्भर रहते हैं, यदि आप स्वयं से डिसीजन नहीं लेते बल्कि परमेश्वर से पूछकर डिसीजन लेते हैं, अपने जीवन में निर्णय लेते हैं, तो वो आपको उत्तम भाग देगा, वो आपके लिए उत्तम चुनाव करेगा।
एक और उत्तम चुनाव उसने आपके और मेरे लिए किया है, परमेश्वर का राज्य। पहला पतरस की किताब उसका एक अध्याय और चार पद।
अर्थात एक अविनाशी और निर्मल और अजर मिरास के लिए जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में रखी है। आमीन।
परमेश्वर ने आपको चुना, मुझे चुना, हमारी योग्यता के अनुसार नहीं, हमारी काबिलियत के अनुसार नहीं, और उसने हमें चुना और हमें उत्तम भाग दे दिया। वो विरासत, वो परमेश्वर का राज्य, वो स्वर्ग का राज्य, उसका उत्तराधिकारी, उसका वारिस या फिर उसकी नागरिकता उसने आपको और मुझे दे दी। उत्तम भाग वो इस संसार में भी आपको उत्तम देना चाहता है और उस संसार में भी आपको उत्तम भाग देना चाहता है। इसलिए अपना निर्णय प्रभु पर छोड़ें, प्रभु को अपना मार्गदर्शन करने दें, उससे प्रार्थना करें, वो आपको गाइड करेगा, वो आपको दिशा निर्देशन देगा और आपके लिए उत्तम चुनाव करेगा, आपके लिए उत्तम भाग देगा। वो अच्छी जॉब प्रभु आपको देगा, सही लाइफ पार्टनर प्रभु आपको देगा, वो हर एक जीवन के हर एक क्षेत्र में आपको बेस्ट देना जानता है। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारे नए भजन पर बहुत प्यार दिखाया है, सुन ले मेरी पुकार पर। और जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा है, आप जाकर जरूर से देखें उस भजन को, लोगों को शेयर करें। प्रभु आपको उस भजन के माध्यम से बहुत आशीष देगा। So thank you.
मैं आशा करती हूँ प्रभु के वचन से आपने आशीष पाई है। आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं क्योंकि इस आदर और इस सम्मान के योग्य आप हैं पिता। सच में हम घटे और आप बढ़े पिता परमेश्वर प्रभु। आपके नाम की महिमा हम सबके जीवनों से होने पाए पिता। आज हमारे साथ में प्रभु इस शाम में मेरे खुदावंद जितने भी भाई बहन इस प्रार्थना को सुन रहे हैं परमेश्वर पिता, उनके लाइफ में आपके कार्य हो पिता। धन्यवाद करते कि आपकी प्रेजेंस इस समय हमारे साथ में है। एक एक जन प्रभु आपकी उपस्थिति को अपने जीवन में महसूस करने पाए पिता, क्योंकि आप, आपका वचन इस बात को कहता है, चाहे दो या तीन प्रभु तेरे नाम से जमा होते परमेश्वर पिता, वहां पर आप हाजिर होते हैं पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि आप हमारे मध्य उपस्थित हैं। धन्यवाद करते हैं आपके पवित्र आत्मा के लिए जो आपने सहायक के रूप में हमें दिया पिता। हम में से कोई भी पिता परमेश्वर प्रभु जी अपने आप को यदि कमजोर और अकेला महसूस कर रहा है पिता प्रभु, वो इस बात को जानने पाए कि तूने उन्हें सहायक दिया है पिता, और वो अकेले नहीं है वरन उनके पास वो सहायक है जो तूने प्रभु दिया है परमेश्वर। धन्यवाद प्रभु तेरे आत्मा के लिए, प्रभु तेरे सहायक के लिए जो तूने हम सबको दिया है। धन्यवाद करते परमेश्वर पिता आपकी भलाइयों के लिए, आपके आश्चर्य कर्मों के लिए पिता।
जो आप हर दिन हम सबके जीवनों में दिखाते पिता। प्रभु आपने पिता पूरे दिन भर संभाला प्रभु, जबकि आपने एक नया महीना हम सबके जीवनों में जोड़ा है पिता। आपसे प्रार्थना है प्रभु ये महीना परमेश्वर हर एक के जीवन में बहुत सारी आशीषों को लेकर आए पिता। और परमेश्वर प्रभु इस महीने में परमेश्वर हर एक की मनोकामनाओं को, उनकी इच्छा को आप पूरा करें। हर एक जन को इस पूरे महीने में अच्छे स्वास्थ्य को दे, इनके कामों को सफल करे, जहां कहीं ये जाए इनके आने जाने में तेरी सुरक्षा हो पिता, और इनके हर एक योजनाएं प्रभु इस पूरे महीने में पूरी होने पाए प्यारे प्रभु यीशु मसीह। पिता आपका धन्यवाद करते पिता, जो वचन के द्वारा आज की सुंदर शाम में प्रभु आपने ब्लेस किया है पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ एक एक जन प्रभु इस वचन के अनुसार चलने में पिता प्रभु निर्णय लेने पाए पिता। सच प्रभु जैसे कि आपने उनसे कहा है कि आप अपने बच्चों के लिए उत्तम भाग चुनकर देते हैं ताकि वो उनके लिए घमंड का कारण हो। हाँ परमेश्वर प्रभु हमारे जीवन में ये घमंड का कारण है प्रभु कि आप हम सबको जो तेरे नाम पर विश्वास करते हैं बेस्ट चुनकर देते हैं प्रभु। आप हम सबको बेस्ट से बेस्ट देते हैं परमेश्वर पिता। आज प्रभु जितने भाई बहन प्रभु यीशु मसीह चिंतित है, परेशान है अपने जीवन की हर एक उन बातों के लिए जो उनके जीवन की नीड है प्रभु, जो उन्हें आवश्यकता है प्रभु, मैं दुआ करती हूँ प्रभु कि आज आपके वचन के अनुसार आप उन भाई बहनों को उनके जीवन के हर एक क्षेत्र में बेस्ट आप उन्हें दे प्रभु, ताकि वो आपके नाम पर आप पर घमंड कर सके और आप पर निर्भर रह सके पिता, और आपका धन्यवाद दे सके पिता। जितने भाई बहन प्रभु अपने लाइफ पार्टनर के लिए परेशान है परमेश्वर पिता, अभी तक उनका मैरिज नहीं हो पाए पिता प्रभु, पर हम इस बात को जानते हैं कि आप बेस्ट चुन कर देते हैं पिता। आप इन भाई इन बहनों को बेस्ट लाइफ पार्टनर चुन कर दे, जो तेरे डर और भय में चलने वाले हो, जो तेरे अपने जीवन में पहला स्थान देते हो प्रभु, उन्हें आप ब्लेस करें परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु। मैं प्रार्थना करती हूँ आप इन्हें बेस्ट जॉब दे मेरे खुदावंद, आप इन्हें बेस्ट अपॉर्चुनिटी दे मेरे पिता, आप इनके लिए बेस्ट रास्तों को निकाले प्रभु। प्रभु होने दीजिए प्रभु ये लाइफ में यदि कोई भी डिसीजन लेते हैं प्रभु, सर्वप्रथम प्रभु उस डिसीजन को प्रभु तेरे आगे रखने पाए, ताकि परमेश्वर पिता जो निर्णय प्रभु तेरी उपस्थिति में लिए जाए प्रभु, उसका प्रतिफल प्रभु उनके जीवन में बड़ा होने पाए पिता। प्यारे प्रभु आज जितने भी भाई बहन प्रभु यीशु मसीह अपने कॉलेज के लिए प्रभु, अपनी स्टडी के लिए या फिर लाइफ में क्या आगे करना है डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, उन्हें क्या करना है, कहाँ जाना है और किस प्रकार से कार्य करना है, वो कंफ्यूज हैं पिता। हम चाहते हैं होली स्पिरिट आप उन्हें गाइड करें और परमेश्वर आप एक अच्छा रास्ता चुनकर उन्हें बताएं पिता कि उनके लिए वही सही है। जिस प्रकार तेरा वचन कहता है कि तुम्हारे कानों में एक आवाज पड़ेगी और तुम जानोगे कि यही रास्ता सही है। हाँ मेरे पिता, मैं धन्यवाद करती हूँ मेरे प्रभु। आज जितने लोग अपने लाइफ में डिस्टर्बेंस को महसूस कर रहे हैं, यीशु के नाम से वो उनके जीवन से हर एक डिस्टर्बेंस चला जाए। मैं आज्ञा देती हूँ हर प्रकार के भटकाने वाली बातों को, हर प्रकार के डिस्टर्बेंस क्रिएट करने वाली बातों को, रिलेशनशिप खराब करने वाली बातों को, मिसअंडरस्टैंडिंग, शक, यीशु के नाम से इनके जीवन, इनके परिवारों से चले जाएं प्रभु। परिवारों में मेल मिलाप आने पाए पिता, प्रेम आने पाए एक दूसरे से प्रभु, एक दूसरे के ऊपर प्रभु यीशु मसीह भरोसा करने वाले ये हो सके प्यारे पिता, एक दूसरे की कदर करने वाले हो सके पिता, एक दूसरे की बातों को वैल्यू देने वाले हो सके पिता। आपसे प्रार्थना करते प्यारे प्रभु, यदि आज ऐसा डिस्टर्बेंस इनकी लाइफ में चल रहा है प्रभु कि एक दूसरे की बातों को कोई भी महत्व नहीं दिया जाता प्रभु, तो मैं प्रार्थना करती हूँ पिता कि आज ये सारी बातें कैंसिल हो जाए यीशु के नाम से, और प्रभु ये एक दूसरे की बातों को महत्व देने पाए, एक दूसरे को अपने जीवन में महत्व देने पाए, ताकि परमेश्वर प्रभु ये मिलकर तेरे नाम को धन्यवाद दे सके प्यारे प्रभु जी। प्यारे खुदा, इनके रास्ते प्रभु जब पूरे तरह से बंद है प्रभु, कोई भी रास्ता नजर नहीं आ रहा है प्रभु जी, खुदावंद इनके रास्ते खुल जाए यीशु नासरी के नाम से। जॉब के रास्ते खुलने पाए पिता, अच्छे प्रभु अच्छी अपॉर्चुनिटी के रास्ते खुलने पाए पिता, जो भी रास्ते बंद इनके लाइफ में पड़े प्रभु यीशु के नाम से खुल जाए पिता। धन्यवाद करते हैं पिता, प्रार्थना करते हैं प्रभु जितने लोग बीमार है प्रभु, तेरा वचन कहता है कि विश्वास की प्रार्थना के द्वारा रोगी बच जाएगा और प्रभु यीशु मसीह उसे उठाकर खड़ा करेगा। यदि उसने पाप भी किए हों तो उसकी भी क्षमा हो जाएगी। प्रभु इस वचन को प्रोक्लेम करते पिता कि आज विश्वास के द्वारा प्रभु हर एक जन प्रभु अपने शरीर के लिए, अपने आत्मा के लिए, अपने प्रभु अपने लिए चंगाई को मांग रहे प्रभु, तो होने दीजिए। तेरा वचन कहता है कि रोग, हर एक रोग से प्रभु विश्वास के प्रार्थना के द्वारा प्रभु ये चंगे हो जाएंगे। और मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि आज विश्वास की प्रार्थना के द्वारा हर एक कैंसर से, पैरालाइज से, ट्यूमर से, शुगर, बीपी, थायराइड, हर प्रकार की बीमारियों से प्रभु आज इन्होंने छुटकारा पाया पिता। हर एक रोग इन्हें छोड़कर चला जाए प्रभु। किडनी में जो सिस्ट है परमेश्वर पिता, प्रभु ओवरी में जो सिस्ट है परमेश्वर पिता, यीशु के नाम से नष्ट हो जाए प्रभु। स्किन डिजीज यीशु के नाम से दूर होने पाए। हर एक बैक्टीरिया, हर प्रकार के बीमारी के सिम्टम्स यीशु नासरी के नाम से इन, इनके शरीर को छोड़कर चले जाए प्रभु। इनका बीपी, शुगर, थायराइड यीशु के नाम से नॉर्मल होने पाए प्रभु। हार्ट प्रॉब्लम दूर होने पाए, लंग्स प्रॉब्लम दूर होने पाए, स्टमक प्रॉब्लम दूर होने पाए प्रभु। सर से लेकर पैरों तक ये चंगे होने पाए, हड्डियां, मांसपेशियां, नसें चंगी होने पाए। छोटे बच्चे जो इस समय बुखार, खांसी में प्रभु और, और भी प्रभु बॉडी में डिसऑर्डर से उससे ग्रसित है प्रभु यीशु के नाम से बच्चे चंगे हो जाए। हर एक भाई, हर एक बहन यीशु के नाम से चंगी हो जाए। प्यारे खुदावंद धन्यवाद करते प्रभु कि आपने हर एक जन को छुआ और चंगा किया। और आपका वचन कहता है विश्वास की प्रार्थना के द्वारा सारे रोग दूर होने पाएंगे, रोगी बच जाएगा। प्रभु तेरा धन्यवाद। आज जितने लोग रोगी हैं पिता, मैं धन्यवाद करती हूँ कि प्रभु तूने उनके शरीर में कोई भी रोग नहीं रखा, वरन तूने चंगाई को दे दिया प्रभु। आज वो रिसीव करने पाए पिता यीशु के नाम से। ये भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग चंगे हो जाएं प्रभु। आज की शाम में प्रभु आप इन्हें अच्छी नींद से सुलाएं परमेश्वर पिता। बुरे सपने, डरावने विचार, न-, नकारात्मक विचार यीशु नासरी के नाम से चले जाएं प्रभु। डरावने विचारों को यीशु के नाम से दूर करते हैं, बुरे सपनों को यीशु के नाम से दूर करते हैं। एंजाइटी, पैनिक अटैक, हर प्रकार का दुष्ट आत्मा का अटैक यीशु के नाम से दूर होने पाए। तेरा वचन कहता है मैंने तुम्हें अशुद्ध आत्माओं पर और बीमारियों पर अधिकार दिया। यीशु के नाम से हर प्रकार की अशुद्ध आत्माएं प्रभु इनके परिवार से, इनके बच्चों के जीवन से, इनके शरीर से निकल कर चली जाएं पिता, यीशु के नाम से प्रभु वो छुटकारा पाए पिता। प्रभु तेरे लहू को इन पर लगाते, तेरे सुरक्षा का बाड़ा रखते प्रभु, तेरे आग की सी सहरपना प्रभु हम इनके चारों ओर रखते पिता। आप इनके, इनके बच्चों के, इनके परिवार की सुरक्षा करें प्रभु। जो भी इनके लिए मुश्किल लग रहा है प्रभु उसे आप आसान करें पिता। प्रभु आप जिनकी कोई भी संतान नहीं प्रभु, उन भाई बहनों को प्रभु आप संतान दे प्रभु। जिनके पास कुछ भी नहीं प्रभु आप उन्हें सब कुछ दे मेरे पिता, क्योंकि आप बेस्ट चुनकर अपने लोगों को देते पिता। धन्यवाद करते प्रभु, क्योंकि आप अपने लोगों का उत्तम भाग है पिता। धन्यवाद जितनों ने अपनी प्रार्थना को दिया है, आपका धन्यवाद करते हैं कि आपने उनकी प्रार्थनाओं को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। मैं धन्यवाद करती हूँ हर एक जन को आप ब्लेस कीजिए और हर एक जन के संग में होइए प्रभु। धन्यवाद करते प्रभु आज की शाम में हर एक जन की प्रार्थना को आपने सुना प्रभु, धन्यवाद करते क्योंकि हर एक जन प्रभु आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है पिता। धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते प्रभु, इनकी कमाइयों पर बरकत दे प्रभु, इनके अंजल के भंडारों पर आशीष दे पिता, और जो इन्होंने आपके राज्य में बोया है ये सौ गुना फलवंत इनके जीवन में होने पाए पिता। कभी भी प्रभु ये किसी के आगे हाथ फैलाने वाले ना हो पिता, वरन प्रभु इनके फाइनेंस के सोर्सेस खुले और ये हाथ बढ़ाकर प्रभु तेरे राज्य में देने वाले बन सके प्यारे प्रभु, क्योंकि प्रभु आप अपने लोगों को बढ़ाते पिता। होने दीजिए भाई बहन, इनका परिवार, इनके बच्चे जीवन के हर एक क्षेत्र में आशीष पाएं और बढ़ते चले जाएं पिता परमेश्वर। प्रभु धन्यवाद करते हैं। इन दिनों प्रभु बहुत से लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने जा रहे हैं प्रभु, आपसे प्रार्थना है कि वो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे प्रभु, ताकि वो क्वालिफाइड होकर आपकी महिमा को करने पाए। धन्यवाद करते हैं। YouTube comments, Instagram, Facebook, Telegram के माध्यम से जितने भी भाई बहनों ने अपनी विनतियों को भेजा है, मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपने उनकी प्रार्थना को सुना और उत्तर हाँ आमीन में दिया। धन्यवाद करते हैं, यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।